नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। जैसा कि डेली में हिंदी शिक्षण विधि, संस्कृत शिक्षण विधि और सामाजिक शिक्षण विधि की वीडियो अपलोड कर रही हूँ, ठीक वैसे ही आज मैं सामाजिक शिक्षण विधि का भाग दो लेकर आई हूँ। इससे पहले भाग वन अपलोड कर चुकी हूँ, उसमें टोटल बीस क्वेश्चन थे। आज ये पच्चीस क्वेश्चन की वीडियो है, तो इसे एंड तक ज़रूर देखिए और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। पहला प्रश्न है, कौन सी विधि वैज्ञानिक ढंग से हल पर बल देती है? वह कौन सी विधि है जो वैज्ञानिक ढंग से हल करने पर बल देती है? पर्यवेक्षित विधि या अध्ययन, निरीक्षण विधि, प्रयोगशाला विधि या फिर समस्या समाधान विधि। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जो समस्या समाधान विधि है वो वैज्ञानिक ढंग से हल पर बल देती है। समस्या समाधान विधि में क्या होता है, बच्चों को कोई समस्या दी जाती है या फिर उनके सा, सामने ऐसी समस्या रखी जाती है जिनका वो खुद समाधान करें। यानी अगर बच्चा समस्या का समाधान करेगा तो वो क्या रहेगा, क्रियाशील रहेगा। इसलिए इस विधि को मनोवैज्ञानिक विधि माना जाता है। तो आंसर क्या है इसका, डी, समस्या समाधान विधि। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर बाईस, मानसिक शक्तियों का विकास करने वाली पद्धति है। वह कौन सी पद्धति यानी विधि है जो मानसिक शक्तियों का विकास करने में कारगर है? समस्या समाधान विधि, अवलोकन विधि, समाजीकृत अभिव्यक्ति विधि या फिर योजना विधि। ये समाजीकृत है, यानी वह विधि हो जाएगी कौन सी कि जो मानसिक शक्तियों का विकास करने में सक्षम हो। कौन सी विधि हो जाएगी, वह हो जाएगी, यहाँ पर भी इसका आंसर हो जाएगा ए, समस्या समाधान विधि। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तेईस, योजना व समस्या समाधान विधि में अंतर है। योजना विधि और समस्या समाधान विधि में क्या अंतर देखा गया है या क्या अंतर होता है? योजना व समस्या के चयन में, तथ्यों के संकलन में, निष्कर्षों की दृष्टि से या फिर उपयोगिता की दृष्टि से। तो जो इनमें अंतर पाया जाता है वो पाया जाता है निष्कर्षों की दृष्टि से। आंसर हो जाएगा सी, निष्कर्षों की दृष्टि से। बाकी जो ऑप्शन है जैसे योजना व समस्या के चयन में ये समान होता है, तथ्यों के संकलन भी एक जैसे होते हैं और उपयोगिता की दृष्टि भी लगभग समान होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी, निष्कर्षों की दृष्टि से। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चौबीस, सामाजिक वाद विवाद कही जाती है। सामाजिक वाद विवाद कही जाती है, कौन सी कही जाती है? व्याख्यान विधि, समाजीकृत अभिव्यक्ति विधि या वाद विवाद विधि या समस्या समाधान विधि। सामाजिक वाद विवाद कही जाती है। सामाजिक वाद विवाद कौन सी विधि को कहेंगे? तो वो कहेंगे समाजीकृत अभिव्यक्ति विधि को। आंसर हो जाएगा बी, समाजीकृत अभिव्यक्ति। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पच्चीस, इकाई पद्धति का पद नहीं होता है। इनमें से इकाई पद्धति का पद कौन सा नहीं होता है? अनुसंधान, प्रस्तुतिकरण, आत्मसाती करना या फिर व्याख्यान। तो इकाई पद्धति का जो पद नहीं होता है वो होता है व्याख्यान। ये व्याख्यान यानी कि इकाई पद्धति का पद नहीं है। इकाई पद्धति के टोटल पद होते हैं पाँच, इसमें तीन दिए गए हैं यानी अनुसंधान, प्रस्तुतिकरण, आत्मसाती करना। दो और हो जाएंगे, एक होता है संगठन और एक होता है वाचन। यानी इकाई योजना या इकाई पद्धति के पद कितने हैं? पाँच, अनुसंधान, प्रस्तुतिकरण, आत्मसाती करना, संगठन और वाचन। तो इसका आंसर क्या है? व्याख्यान इकाई पद्धति का पद नहीं होता है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छब्बीस, छोटे बच्चों के लिए उपयुक्त नहीं मानी जाती है। छोटे बच्चों के लिए कौन सी विधि उपयुक्त नहीं मानी जाती है? योजना पद्धति, अवलोकन पद्धति, नाटकीकरण या फिर समस्या समाधान। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डी, समस्या समाधान, क्योंकि छोटे बच्चे किसी भी प्रकार की समस्या नहीं सुलझा सकते यानी उसका समाधान नहीं कर सकते, वो इतने सक्षम नहीं होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, समस्या समाधान विधि छोटे बच्चों के लिए उपयुक्त नहीं मानी जाती है। यानी योजना पद्धति मानी गई है, अवलोकन पद्धति भी मानी जाती है और नाटकीकरण भी मानी जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, समस्या समाधान। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा पाठ्य योजना का सोपान नहीं है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया है कि पाठ्य योजना का सोपान कौन सा नहीं है। सोपान कह लो, चरण कह लो या फिर पद कह लो। प्रस्तुतिकरण, स्पष्टीकरण, प्रयोग और पुनरावृत्ति। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पाठ्य योजना का सोपान कौन सा नहीं होता है तो वो हो जाएगा स्पष्टीकरण। आंसर हो जाएगा इसका बी, स्पष्टीकरण। बाकी प्रस्तुतिकरण, प्रयोग, पुनरावृत्ति, मूल्यांकन ये सभी पाठ्य योजना के सोपान होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर अट्ठाईस, प्रायोजना विधि के जनक किस देश से संबंधित थे? जो प्रायोजना विधि दी गई है जिसके द्वारा वह किस देश से संबंधित है? अमेरिका से है, फ्रांस से है, जर्मनी से है या फिर इंग्लैंड से है। तो प्रायोजना विधि के जो जनक हैं उनका संबंध अमेरिका से है। आंसर हो जाएगा ए, अमेरिका। ओके, अगला प्रश्न देखिए, वैसे प्रायोजना विधि के जनक कौन है? तो किलपैट्रिक है। ओके, अगला प्रश्न उनतीस, प्रादेशिक विधि की स्थापना किसके द्वारा की गई? हर्बर्टसन के द्वारा, मोफात के द्वारा, जॉन ड्यूक के द्वारा या फिर जॉन ड्यूवी के द्वारा। ड्यूवी भी बोलते हैं और जॉन डीबी भी बोलते हैं ना, डीवी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि प्रादेशिक विधि की स्थापना किसके द्वारा की गई है? आंसर हो जाएगा हर्बर्टन, हर्बर्टसन के द्वारा। आंसर है ए, हर्बर्टसन के द्वारा। अगला प्रश्न है तीस, पाठ्यक्रम में शामिल चार एच में कौन शामिल नहीं है? हॉनेस्ट, हेल्थ, हेड या हैंड। पाठ्यक्रम में शामिल चार एच में कौन शामिल नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, हॉनेस्ट। हॉनेस्ट एच इसमें शामिल नहीं है, बाकी तीन हेल्थ, हैंड, हेड ये सब पाठ्यक्रम में शामिल हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर इकतीस, निम्नलिखित में से कौन सी व्याख्यान विधि का लाभ नहीं है? यानी व्याख्यान विधि का कौन सा लाभ नहीं है? या छात्रों को प्रेरित करती है, या शिक्षक तथा शिक्षार्थियों के संपर्क को सुविधाजनक बनाती है, इसमें समय और शक्ति की बचत होती है, इससे विद्यार्थियों के श्रवण कौशल का विकास नहीं हो पाता है। तो व्याख्यान विधि का लाभ कौन सा नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा कि इससे विद्यार्थियों के श्रवण कौशल का विकास नहीं हो पाता, ये गलत है। डी आंसर इसका हो जाएगा। क्यों? व्याख्यान विधि में शिक्षक जो होता है अपनी व्याख्या करता है और शिक्षा जो शिक्षार्थी होते हैं वो क्या करते हैं, केवल और केवल श्रोतागण बने होते हैं। यानी कि व्याख्यान विधि से बालकों का श्रवण कौशल का विकास तो होता है, लेकिन बाकी जो कौशल है वो क्या हो जाते हैं, उपेक्षित रह जाते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डी, इससे विद्यार्थियों के श्रवण कौशल का विकास नहीं हो पाता है, ये गलत है। बाकी सभी ये सही है कि व्याख्यान विधि छात्रों को प्रेरित करती है, शिक्षक और शिक्षार्थियों के संपर्क को सुविधाजनक बनाती है, इससे समय और शक्ति की भी बचत होती है। आंसर क्या है इसका? डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भाषण विधि का दोष नहीं है? चार ऑप्शन है, इसमें बताना है कि भाषण विधि का दोष नहीं है, यानी कि वो क्या हो जाएगा, भाषण विधि का गुण हो जाएगा। बाकी तीन दोष है, एक गुण है, तो हमें गुण गुण ढूंढना है। यह विद्यार्थियों को निष्क्रिय बनाती है, यह स्पष्टीकरण का एक महत्वपूर्ण साधन है, यह आत्मश्रम को हतोत्साहित करती है, इसमें अनावश्यक बातों का समावेश हो जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा थर्टी टू का? थर्टी टू का आंसर हो जाएगा कि यह स्पष्टीकरण का एक महत्वपूर्ण साधन है। क्या? भाषण विधि। यह इसका दोष नहीं है, ये सही है। यह इसका गुण हो जाएगा कि भाषण विधि के द्वारा हम स्पष्टीकरण अच्छे से कर सकते हैं, यानी कि यह स्पष्टीकरण का एक महत्वपूर्ण साधन है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तैंतीस, थर्टी थ्री, किस योजना द्वारा किस योजना द्वारा पिछड़े हुए बालकों की शिक्षा का उपयुक्त ढंग से प्रबंध हो जाता है? किस योजना द्वारा पिछड़े हुए बालकों की शिक्षा का उपयुक्त ढंग से प्रबंध हो जाता है? सम्मेलन योजना द्वारा, विभाजन योजना द्वारा, द्विकाल योजना द्वारा या फिर सामाजिक योजना द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा बालकों की शिक्षा का उपयुक्त ढंग से प्रबंध हो जाता है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? सम्मेलन योजना, ए इसका करेक्ट आंसर है। क्या हो जाएगा? सम्मेलन योजना के द्वारा पिछड़े हुए बालकों की शिक्षा का उपयुक्त ढंग से प्रबंध हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चौंतीस। प्रश्न नंबर चौंतीस में चार ऑप्शन दी, पहले चार बातें कही गई हैं। औपचारिक वर्ग योजना, अनौपचारिक वर्ग योजना, सेमिनार वर्ग योजना, आत्मनिर्देश वर्ग योजना। और पूछा गया है चौंतीसवें प्रश्न में कि उपरोक्त रूपों को समाजीकृत या सामाजिककृत अभिव्यक्ति विधि के लिए किसने बताए हैं? ये चार जो योजना बताई गई है या विधि के रूप बताए गए हैं, किसने बताए हैं? मोफात ने बताए हैं, मेबेल ने बताए हैं, वेस्ले ने बताए हैं या फिर बाइनिंग एवं बाइनिंग ने बताए हैं।
तो चौंतीस का आंसर हो जाएगा डी, बाइनिंग एवं बाइनिंग के द्वारा सामाजिकृत अभिव्यक्ति विधि के चार रूप बताए गए हैं। कौन कौन से? औपचारिक वर्ग योजना, अनौपचारिक वर्ग योजना, सेमिनार वर्ग योजना और आत्मनिर्देश वर्ग योजना। तो आंसर क्या है इसका? डी, बाइनिंग एवं बाइनिंग। अगला प्रश्न है, कहानी विधि के लिए शिक्षक को होना चाहिए अच्छा विद्वान होना चाहिए, अच्छा व्यक्तित्व होना चाहिए उसका, अच्छा कहानीकार होना चाहिए या फिर अच्छा कवि होना चाहिए। प्रश्न क्या है? प्रश्न है कहानी विधि के लिए शिक्षक को एक अच्छा कहानीकार होना बहुत ज़रूरी है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अच्छा कहानीकार होना चाहिए। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छत्तीस, सामाजिक ज्ञान शिक्षण के लिए पृथक कक्षा की अवधारणा किस शिक्षण विधि में की गई है? सामाजिक ज्ञान शिक्षण के लिए पृथक कक्षा की अवधारणा किस शिक्षण विधि में की गई है? प्रोजेक्ट विधि में, समस्या विधि में, डाल्टन विधि में या फिर व्याख्यान विधि में। वह कौन सी विधि है जिसकी कह सकते हैं शिक्षण के लिए पृथक कक्षा का आयोजन किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डाल्टन विधि। सी इसका आंसर है डाल्टन विधि, यानी कि सामाजिक ज्ञान शिक्षण के लिए पृथक कक्षा की अवधारणा डाल्टन शिक्षण विधि में की गई है। ओके, अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर सैंतीस, निम्न कक्षाओं में ज्ञानेंद्रियों के शिक्षण हेतु आप कौन सी शिक्षण पद्धति प्रस्तावित करेंगे? निम्न कक्षाओं में ज्ञानेंद्रियों के शिक्षण हेतु आप कौन सी शिक्षण पद्धति प्रस्तावित करेंगे? व्याख्यान, निरीक्षण, वाद विवाद या समस्या समाधान या समस्या विधि। ज्ञानेंद्रियों के शिक्षण हेतु ज्ञानेंद्रियाँ कौन कौन सी होती है? ज्ञानेंद्रियाँ टोटल होती है पांच। कौन कौन सी होती है? आँख, कान, नाक, त्वचा और जीभ। इनके द्वारा या इन हेतु या इनको सिखाने के लिए या इनको समझाने के लिए आप किस शिक्षण पद्धति को अपनाएंगे? तो हम कौन सी शिक्षण पद्धति को अपनाएंगे? हम अपनाएंगे निरीक्षण को। आंसर हो जाएगा बी, निरीक्षण। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अड़तीस, सामाजिक ज्ञान शिक्षण कक्ष की सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता है। सामाजिक ज्ञान शिक्षण कक्ष की सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता क्या होती है? यानी कि कक्षा की सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता या कह सकते हैं साधन कौन सा होता है? फर्नीचर होता है, प्रकाश होता है, वायु होती है या फिर सहायक सामग्री होती है। तो हमें सामाजिक शिक्षण करवाने के लिए सबसे ज़रूरी या सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण है वो है सहायक सामग्री, क्योंकि एसएसटी सामाजिक सोशल स्टडी ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सहायक सामग्री के बिना पढ़ाना असंभव है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी, सामाजिक शिक्षण के लिए हमें सहायक सामग्री ज़रूरी है। अगला प्रश्न है उनतालीस, थर्टी नाइन, ग्राम पंचायत का चुनाव संगठन एवं ग्राम पंचायत का चुनाव संगठन एवं कार्यप्रणाली किस शिक्षण विधि द्वारा करवाना चाहेंगे? यानी हमें ग्राम पंचायत का चुनाव करना है, संगठन, कार्यप्रणाली आदि करना है, तो हम किस शिक्षण विधि द्वारा करवाना चाहेंगे? व्याख्यान विधि द्वारा, वाद विवाद द्वारा, प्रोजेक्ट द्वारा या फिर समस्या समाधान द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा हमें ग्राम पंचायत का चुनाव करवाने के लिए जो उपर्युक्त विधि है वो है कौन सी हो जाएगी? प्रोजेक्ट विधि। प्रोजेक्ट विधि के द्वारा, यानी सी इसका आंसर हो जाएगा कि प्रोजेक्ट विधि के द्वारा हम ग्राम पंचायत का चुनाव, संगठन, कार्यप्रणाली अच्छे ढंग से कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि प्रोजेक्ट विधि में क्रम वाइज योजना बनाई जाती है कि कब क्या करना है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी प्रोजेक्ट विधि। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर फोर्टी, वस्तुनिष्ठ परीक्षण प्रणाली श्रेष्ठतर है क्योंकि, वस्तुनिष्ठ परीक्षण प्रणाली श्रेष्ठतर है क्योंकि यह सीमित समय में पूर्ण हो जाती है, पूरे पाठ्यक्रम में प्रसारित होती है, उत्तर देना सरल है या फिर जांच कार्य भी सरल होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, वैसे चारों ऑप्शन सही है इसके, लेकिन ज़्यादा यहाँ क्या है, श्रेष्ठतर कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी कि यह जो वस्तुनिष्ठ परीक्षण होता है पूरे पाठ्यक्रम में प्रसारित होती है, यानी वस्तुनिष्ठ जो परीक्षण किया जाता है वो पूरे पाठ्यक्रम में से किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, पूरे पाठ्यक्रम में प्रसारित होती है। अगला प्रश्न देखिए फोर्टी वन, निरीक्षण विधि में महत्वपूर्ण सावधानी बरती जानी चाहिए। निरीक्षण विधि में महत्वपूर्ण सावधानी बरती जानी चाहिए, बालकों को स्वतंत्र अवसर देना, निरीक्षण द्वारा समझने का अवसर देना, प्रश्न करना या फिर पूर्व तैयारी व पूर्व निर्धारित उद्देश्य निर्धारित करना। तो इसका आंसर हो जाएगा कि निरीक्षण विधि में जो महत्वपूर्ण सावधानी बरती जानी चाहिए वो होनी चाहिए कि हमें पूर्व तैयारी करनी चाहिए और पूर्व उद्देश्य निर्धारित कर लेने चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्व तैयारी व पूर्व निर्धारित उद्देश्य। अगला प्रश्न है, सामाजिक ज्ञान शिक्षण की वह पद्धति जिसके दोषपूर्ण होते हुए भी दोषपूर्ण होते हुए भी सर्वाधिक प्रयोग होता है। यानी कि सामाजिक ज्ञान शिक्षण की वह पद्धति यानी कि विधि जिसके दोषपूर्ण होते हुए भी सर्वाधिक प्रयोग होता है का नाम है, यानी उसका नाम क्या है? पाठ्यपुस्तक विधि, व्याख्यान विधि, निरीक्षण विधि या फिर वाद विवाद विधि। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, व्याख्यान विधि। व्याख्यान विधि एक दोषपूर्ण है, इसको दोषपूर्ण माना जाता है, लेकिन आज वर्तमान में भी सर्वाधिक प्रयोग किसका होता है? व्याख्यान विधि का होता है। तो आंसर हो जाएगा बी, व्याख्यान विधि। अगला प्रश्न देखिए, सामाजिक ज्ञान शिक्षक का महत्वपूर्ण गुण है। सामाजिक ज्ञान शिक्षण का महत्वपूर्ण गुण है नेतृत्व, चातुर्य, वाकपटुता या फिर नेतृत्व क्षमता। सामाजिक ज्ञान शिक्षा का महत्वपूर्ण गुण होता है नेतृत्व क्षमता। आंसर हो जाएगा डी, नेतृत्व क्षमता। यानी सामाजिक ज्ञान शिक्षा से हम बच्चों में नेतृत्वता का विकास करते हैं या कर सकते हैं। तो आंसर क्या है इसका? डी। अगला प्रश्न है, वह विधि जिसमें वह विधि जिसमें शिक्षक को विद्यार्थी के प्रति पूर्ण उत्तरदायित्व की भावना रखनी पड़ती है।
वह विधि जिसमें शिक्षक को विद्यार्थियों के प्रति पूर्ण उत्तरदायित्व की भावना रखनी पड़ती है, भ्रमण विधि, कहानी विधि, समस्या विधि या उपर्युक्त विधि। पूर्ण उत्तरदायित्व की भावना हम जो शिक्षक है वो रखेगा भ्रमण विधि में। आंसर हो जाएगा ए, भ्रमण विधि। क्यों? क्योंकि भ्रमण विधि विद्यालय से बाहर होती है, विद्यार्थियों को बाहर ले जाया जाता है, इसलिए शिक्षक को विद्यार्थियों का पूरा पूरा ध्यान रखना पड़ता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए, भ्रमण विधि। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर फोर्टी फाइव, सामाजिक ज्ञान का महत्वपूर्ण उद्देश्य बालक को बनाना है। सामाजिक ज्ञान का जो महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है, बालक को क्या बनाना होता है? विद्वान बनाना, स्वस्थ बनाना, आदर्श बनाना या फिर अच्छा नागरिक बनाना। तो सामाजिक ज्ञान का महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है कि बालक को अच्छा नागरिक बनाया जाए। आंसर हो जाएगा डी, अच्छा नागरिक। अगला प्रश्न है प्रश्न number forty six, sorry forty five ही थे। तो ये टोटल प्रश्न थे लगभग ट्वेंटी फाइव। आप इन्हें ज़रूर करिए और कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताया करें कि आपकी कितने सही हो रहे हैं, उससे पता चलता है कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर, शेयर भी करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।